Good morning, unique education centre पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने सूर्य के बारे में पढ़ा था। आज के वीडियो में हम लोग मरकरी मतलब बुध के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ये आप जो देख रहे हो फिगर, ये है हमारा, हमारी आकाशगंगा, जिसे मिल्की वे, मंदाकिनी कई नामों से जाना जाता है, दुग्ध मेखला इसके ना, इसी के नाम जाना जाता है। तो हम इसमें शुरू करने चलते हैं। आज आपको बुध के बारे में बताएंगे। मरकरी जिसे अंग्रेजी में बोलते हैं, ये यहाँ पर मिलेगा आपको। शुरुआत करते हैं, चलते हैं मरकरी के पास। ये कई तारों का समूह, ये तो आप जानते हो आकाशगंगाओं में, आकाशगंगा में बहुत सारे तारे हैं, अरबों तारे हैं। उन्हीं में से जब हम सूर्य के पास चलना शुरू करते हैं तब भी हमको बहुत बहुत सारे तारों के आसपास से होकर गुजरना पड़ता है। तो अभी हम सूर्य के पास चल रहे हैं। यहाँ देखें आप, ये रहा अपना सूर्य। अब जब हम सूर्य के पास चल रहे हैं तो हमें अध्ययन करना है मरकरी का, मरकर मतलब बुध का। सूर्य के सबसे नज़दीक कर पूछा जाए कौन सा ग्रह स्थित है तो वो है बुध। बुध सूर्य के सबसे नज़दीक है। ये देखो, ये जो आपको दिख रहा है मरकरी यहाँ लिखा हुआ देखो आप, ये ये बुध है, ये सूर्य के सबसे नज़दीक है। अब सबसे नज़दीक है तो बहुत तेज़ी से सूर्य के चारों तरफ ये घूमता है और ये सभी ग्रहों में सबसे छोटा है। जितने भी सूर्य के ग्रह चक्कर लगाते हैं उनमें ये सबसे छोटा है। अभी इसके पहले प्लूटो था, जिसे यम बोलते हैं, वो था, लेकिन उसे जब ग्रहों के दर्जा से 2006 में बाहर निकाल दिया गया तो इस समय सभी आठों ग्रहों में सबसे छोटा बुध है और सबसे नज़दीक भी बुध है। और ये सूर्य का चक्कर 88 दिनों में लगाता है, जानते रहिएगा। और इसका जो व्यास है, व्यास तो आपको बताए थे, ये जो मरकरी है, मरकरी का आप ये चित्र देख रहे हो, काला दिख रहा है ना। अभी जब इसको हम सूर्य के सामने देखो, इधर उजाला इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये वाला भाग सूर्य इसके सामने आ गया। अब काला क्यों दिखेगा, अगर सूर्य के पीछे चाहेंगे हम लोग तो अब इधर काला दिख रहा है क्योंकि उस तरफ सूर्य है, उधर का भाग उजाले में है। तो हम उजाले के भाग से आपको बताते हैं। इसका जो व्यास है इधर से यहाँ तक, ये पूरा व्यास, एक मिनट, इसका ये व्यास देखें, ये है 4880 किलोमीटर, 4880 किलोमीटर इसका व्यास है। जानते रहिएगा, सबसे छोटा सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है और सौरमंडल में सूर्य की सबसे तेज़ी से परिक्रमा लगाता है 88 दिन में। मतलब ये है कि जैसे पृथ्वी सूर्य का परिक्रमा 365 दिन में लगाती है, इसलिए पृथ्वी पे एक साल 365 दिन का होता है, वैसे बुध जो है सूर्य की परिक्रमा 88 दिन में लगाता है। अर्थात कोई अगर बुध पे जाके रहेगा तो वहाँ जो एक साल होगा वो 88 दिन का होगा। कहने का मतलब ये है।
इसके साथ साथ बुध जो है अपने अक्ष पे भी गोल गोल घूमता है और ये अपने अक्ष पे अट्ठावन दशमलव छः दिन में एक चक्कर घूमता है। मतलब जैसे पृथ्वी अपने अक्ष पे चौबीस घंटे में एक चक्कर घूमती है, वैसे ही बुध अपने अक्ष पे अट्ठावन दशमलव छः मतलब आप मान चलो उनसठ दिन में एक चक्कर घूमता है। मतलब ये कह सकते हो कि यहाँ उनतीस दिन, जैसे पृथ्वी जब चौबीस घंटे में एक चक्कर घूमती है तो बारह घंटे का दिन और बारह घंटे का रात होता है, वैसे बुध भी जब अट्ठावन दिन में एक चक्कर घूमेगा तो उनतीस दिन का दिन होगा यहाँ पर और उनतीस दिन की रात होगी। लेकिन यहाँ जो एक साल बनेगा वो कितने का बनेगा, अट्ठासी दिन का, क्योंकि ये सूर्य का एक चक्कर अट्ठासी दिन में लगाता है। कहने का मतलब ये है कि मैं इस मरकरी को सूर्य के पास ही ले चलता हूँ। अब देखो इधर, ये रहा मरकरी, यहाँ है मरकरी मतलब कि बुध। अब ये देखो ऐसे चक्कर लगाता है, इस चक्कर में ऐसे उसे घूमने में अट्ठासी दिन लगता है, मतलब अट्ठासी दिन में एक चक्कर लगा लेता है। लेकिन ऐसे घूमने के साथ साथ ये ऐसे भी घूमता है और ऐसे घूमने में इसे लगभग अट्ठावन दिन लगते हैं, मतलब उनतीस दिन का दिन होता है यहाँ पर, उनतीस दिन की रात होता है। और ये अट्ठासी दिन में ये एक चक्कर लगाता है, अर्थात यहाँ एक साल अट्ठासी दिन का होता है। और ये सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है और सबसे तेज़ी से चक्कर लगाने वाला ग्रह है। कई चीज़ें इंपॉर्टेंट है यहाँ, जानते रहिएगा। आप यहाँ सौर सौरमंडल में देखें, आप ये जो आपको दिख रहा है, हाईलाइट हो रहा है, यही है मरकरी। और ये एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से सूर्य के चारों तरफ घूम रही है। इसको थोड़ा बड़ा मैं कर रहा हूँ, आप देखो ये मरकरी है और सूर्य के चारों तरफ एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से घूम रही है। इसके साथ साथ आप एक और देख रहे होगे, एक ग्रह और भी है, पृथ्वी भी घूम रही है। यहाँ देखो ये वाला पार्ट, पृथ्वी भी घूम रही है, उसके चारों तरफ चंद्रमा भी घूम रहा है, आपको दिख रहा होगा चंद्रमा भी उसके चारों तरफ घूम रहा है और पृथ्वी भी घूम रही है। तो इस तरीके से ये लोग दीर्घवृत्ताकार में इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। और अगर साइज के रूप में आप देखना चाहोगे तो सौरमंडल में सबसे बड़ा सूर्य है और उसके आगे मरकरी, पृथ्वी, ये देख रहे हो कितने छोटे छोटे बिंदी के जैसे घूम रहे हैं, मतलब इनके आगे ये लोग एकदम बिंदी के आकार के हैं, बहुत छोटे हैं। और ये जो आपको चक्कर दिख रहा है ये मरकरी का चक्कर है, इतना तेज़ी से ये घूम रहा है और इतनी बड़ी साइज में, कितनी छोटे साइज में ये लोग इसके चारों तरफ घूम रहे हैं, अर्थात ये लोग बहुत छोटे हैं सूर्य की तुलना में। इसकी एक विशेषता, मतलब बुध की एक विशेषता ये भी है, आप जानते होंगे, नहीं जानते तो इसको जान लीजिए। बुध की एक विशेषता ये है कि यह सूर्य निकलने के दो घंटा पहले से ही दिखाई पड़ने लगता है और सूर्यास्त होने से थोड़ा पहले ये अस्त हो जाता है। इसलिए प्राचीन काल में विद्वान लोग ये समझते थे कि ये अकेला नहीं, यहाँ दो लोग हैं, अतः जो सुबह दिखता है, मतलब सूर्य निकलने से पहले जो दिखाई देने लगता है, उसका नाम वो लोग अपोलो रखे थे।
और जो सूर्यास्त होने से थोड़ा पहले डूब जाता था उसका नाम वो लोग मरकरी रखे थे। हालांकि बाद में पता चला कि दोनों एक ही हैं, तभी से इसको मरकरी बोलने जाने लगा, नहीं तो इसके पहले इसके दो नाम थे, अपोलो और मरकरी। और एक चीज़ जानते रहिएगा, शुक्र के अलावा बुध भी एक, मतलब कि बुध भी ऐसा एक ग्रह है जिसे भोर या शाम का तारा कहा जाता है। जैसे कि आप पढ़े होंगे जनरली शुक्र को भोर का तारा कहा जाता है और बुध को भी कहा जाता है। कभी अगर आपको ऑप्शन में शुक्र ना मिले तो बुध को आपको ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि ये भी पहले ही दिखाई देता है और पहले भी अस्त हो जाता है। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, जानते रहिएगा। अगर मरकरी की बात की जाए तो मरकरी का जो वायुमंडल है यहाँ पर ऑक्सीजन का अभाव है, पहली बात आप जानते रहिएगा। दूसरी बात, यहाँ पर इसके यहाँ पर जो तापांतर है, तापांतर मतलब जानते हो सूर्य सर्वाधिक है, मतलब सभी ग्रहों में सबसे ज़्यादा है। दरअसल बात यह है कि जो भाग सूर्य के सामने होता है वहाँ सर्वाधिक गर्मी पड़ती है और जो भाग सब सूर्य के पीछे होता है वहाँ सर्वाधिक ठंडी पड़ती है। अर्थात यहाँ पर दिन का तापमान 390 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है, जबकि रात का तापमान मतलब पीछे वाले हिस्से में इधर जिधर अंधेरा है इधर का तापमान रात में यहाँ पर माइनस एक सौ सत्तर डिग्री तक चला जाता है। मतलब आप समझते हो यहाँ का जो तापमान है 390 डिग्री सेंटीग्रेड मतलब लगभग 400 डिग्री सेंटीग्रेड। आप जानते हो आपका जो जल उबलता है, जब आप पानी उबालते हो तो वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी जो है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलने लगता है। और सोचो ये लगभग 400 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब यहाँ का तापमान इतना ज़्यादा है, जीवन यहाँ संभव हो ही नहीं सकता। इसलिए अब तापांतर जब निकाला जाता है, दो तापों का अंतर निकाला जाता है। जब आप 390 माइनस अंतर निकालोगे माइनस एक सौ सत्तर से, तो कोष्टक खुलेगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 390 प्लस 170 हो जाएगा, तो जोड़ोगे आप तो तीन एक चार, चार एक पाँच, पाँच सौ साठ, साठ के आसपास आएगा। मतलब यहाँ का तापमांतर सर्वाधिक है पाँच सौ डिग्री, पाँच सौ साठ डिग्री सेंटीग्रेड है, जो कि सभी ग्रहों में सर्वाधिक है। कई चीज़ें यहाँ मैंने बताया। सबसे छोटा ग्रह है ये, सबसे तेज़ी से सूर्य का चक्कर लगाता है और सर्वाधिक यहाँ तापमांतर है। इसका कोई अपना उपग्रह नहीं है, ध्यान दीजिएगा, इस ग्रह का कोई अपना उपग्रह नहीं है, अकेला है और ये सूर्य का चक्कर लगाता है। कितने दिन में? 88 दिन में ये सूर्य का चक्कर लगाता है, अपने अक्ष पे लगभग अट्ठावन दिन में एक चक्कर घूम जाता है। और इसका जो क्रोड है, मतलब इसका जो अंदरूनी भाग है, उसमें लोहा भरा पड़ा हुआ है। इसके अंदरूनी भाग में लोहा है या फिर फेरस जिसे बोलते हैं, इसके क्रोड में लोहा भरा पड़ा हुआ है। और एक बात और जानते रहिएगा, बुध के सबसे नज़दीक से गुजरने वाला जो उपग्रह था उसका नाम है मैरिनर 10, जो कि अमेरिका का था, इसको जानते रहिएगा। और पृथ्वी और सूर्य के बीच में दो ग्रह स्थित हैं, एक है बुध और एक है शुक्र, इसलिए इन दोनों को अंतः अंतःग्रह भी कहा जाता है, ये भी आप जानते रहेगा। तो आज बुध के बारे में हमने कई इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताए हैं, कुछ चीज़ें और भी बतानी है जो नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, लेकिन आप इतना जानते रहिएगा जो यहाँ के मोटे फैक्ट है जो पेपर में बनते हैं वो पहला ये कि सूर्य के सर्वाधिक नज़दीक कौन सा ग्रह है, बुध है। सर्वाधिक तेज़ी से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है, बुध है। किन ग्रहों के पास अपने उपग्रह नहीं है, तो बुध और शुक्र हैं। ये सब जानते रहिएगा। और बुध के पास सर्वाधिक तापांतर वाला कौन सा ग्रह है, तो बुध है। और बुध के पास अपना उपग्रह नहीं है और इसके पास अपना इस, सॉरी इसके वायुमंडल में ऑक्सीजन नहीं है। और ये अपने अक्ष पर सूर्य के समान ही सात अंश झुका हुआ है। जैसे सूर्य अपने अक्ष पे सात अंश झुका हुआ, पृथ्वी साढ़े तेईस अंश झुकी है, वैसे बुध भी मरकरी जिसे बोलते हैं अपने अक्ष पे सात अंश झुका हुआ है। तो आज कई फैक्ट आपको बताएं, इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, इन सबको जानते रहेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें।